नमस्कार जोहार आदाव आप देखरें नियूस 31 भारत मैं विजेट हापुर फिलाल जैसा कि जैक ने रिजल्ट जारी कर दिया खल लगातार मैं अपने भी अपने जो रजा विठा जोन है इस जोन से भी मैं आपको लगातार खबर दिखा रहा हूं जी मैं अभी उपस्तित ह यां केड़ो बजार में की स्कूल हूऊ रुधकरमित उच्छ विद्दालय केड़ो बजर्ब जिसमें एक बच्ची इहां भी एक बच्ची ने अपने विदालय में टॉप करके में तसे अप MORE प्रिवार का अपने मातापिता का नाम रोसं कि सबसे पहले आपका नाम बताई तनुस्री सेन तनुस्री जी तनुस्री अब बताई कितना माक्स आप लेका ना 89.6 पर्टेंट खुश है नमर से खुश है लेकिन मतलब 90 प्लस सोचे थे और सै अपने आप अपने आप जितना टार्गेट रखे तो उससे थोड़ा कम आया इसे काम आया कहीं आप अपने विद स्कूल में टॉप के ऐसे तो और ज्यादा लाने का प्रियास था मेरा मेडिया आज सबसे बड़ी बात है में इनके माता जी और पिता जी भी साथ है आप देख सीधे देख पा रहें स्क्रीन पर कि मैं इनसे भी जना आज सर आज ऐसा है कि आज आप अपनों बेटी के नाम स पढ़ती लिखती रहती थी मनें खाने का समय ना नहाने का समय बच्ची को जब भी देखिये तभी पढ़ते रहती लगन के साथ पढ़ती थी उसी और इनमें हम सभी का सयोग रहा वही बताएगी आप बताईए कि जो आप इतना अच्छा माक्स लेके आए हैं कि शरकारी व योगदान तो ऐसे सारे सिच्छक पैरेंट्स सभी का रहा है लेकिन कहींने कहीं मतलब सेल्फ इस्टरी भी बहुत माहिने रखता है और टीचर ने बस रास्ता बताया कि यह ऐसे पढ़ो यह करो और बस उसको फॉलो किया तो सेल्फ इस्टर बहुत जरूरी है तो टीचर र हो रहा है इतना अचा रिजल्ट और मेरी बेटी है कि पूसे शेता कि इसको माग जलक단 बंपसे क्लियोगन ने noble тоб्यक भी तो पढ़ लिए उसके बाद पढ़ लिगी उसके बाद पढ़ाई तो होगी आप तो काम करेंगी ना अगे पढ़ेगी थोड़ा बहुत समय निकालके उन्हें तो पढ़ेगी अभी तो छोटा जगह एधर से गाउं घर से ग्रामी नहीं लाके यहां से बेटी को बाहर अब को अभी तो इच्चा है तो देखिए अब कोईसा होगा तो भीजेंगे पढ़ाने अच्छा आपका ड्रीम क्या है यूप सी क्लियर करना और एक आई-एस ऑफिसर बनना है आई-एस ऑफिसर बनके आप क्या किसे आई-एस अपिसर के तो इसमें पहला उद्देश है कि कहीं न कहीं मैं सिक्षा विभाग पर कायम करना चाहती है और एक नारीष सकती करन मुझे मतलब यह टॉपिक अभी मुझे बहुत ज्यादा अट्रक्ट कर रहे है अभी पता नहीं उस फिल्ट पर जाने पर जाने के बाद क्या होगा लेकिन अभी कहीं न कहीं को सिक्षा वि बहुत योगदार रहे वह बहुत अच्छे पढ़ाते हैं और वह मतलब बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं कि अगर तुम पढ़ने में ठीक हो तो आगे बढ़ो मतलब किसी भी चीज़ को मतलब मत रोक के रखो अगर पढ़ने की इच्छा है तो पढ़ो क्योंकि हर जग करने का जुनून है तो आप कर सकते हैं चाहे रिजल्ट कम हो या ज्यादा क्योंकि वह खुद बताते हैं कि उनका टैंथ में वह साइस सकेंड थे उसके बाद उन्होंने आएसी वगएर किया तुन में उनका फर्स था और आज वह मतलब हाई स्कुल टीचर है आपका कहने मत क्या कुछ बताना चाहेंगे हमारे दर्सकों को कितना मेंनत करते थे तो मन में रखते थे कि 3-4 घंटा तो पढ़ना रेगुलरी उसके बाद कभी ज्यादा कोसिस रहता थी कि ज्यादा से ज्यादा पड़े लेकिन 3-4 घंटा रोज पढ़ना है और एक टार्गेट हमें से र चाहें डाई रोज पांच घंटा पढ़ना जाहिए आप जितना दे सकते हो असकी की समझने की तरीकह लग कोई पांच घंटा में कोई शीर भी थी। सब्सक्राइब कर लेते हैं अच्छा करते क्या है आप हम एक साहयक अध्धापक है और उच्छी प्राथ्मिंग विद्दाले सुंद्रा ट्रोला वारिजर परकड़न में आप सिक्षक है तो अच्छा इनका जो मेहनत था वो आप लोग सुने कि इन्होंने किस तरह से अपने पढ़ाई का संतुलन बनाये रखा और बैलेंस रखा अपने पढ़ाई को और बिल्कुल आप लोग को भी प्रेरना लेने की जोरत है चुकि आप भी पढ़ाई कभी करते हैं मन से करते हैं उसे कंटिन्यू रखनाए चाहिए तो य प्रकार थालक तो उसी परकार हता है कि इसी परकार रखना चाहिए उस फिसी पर लेटर समझते हैं तो उसे मच doet कम उसकते हैं बिल्कूल जासे इस बच्ची का बात आप लोग सुने कि इन्होंने बहुत ही अच्छा अपना मेहनत दिया अपना तो आपका भी रिजल्ट निखर कर आया है और मैं सबसे पहले तो हमारी जो टीम है नियूस 31 भारत की टीम आपको सबसे पहले बधाई देती है और जो हमारी टीम के तरफ से आपको बहुत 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 बढ़ाई पूरे परिवार को बढ़ाई और मैं कहना भी यहीं चाहूंगा कि जितने भी लोग जितने भी छात्र छात्र हैं हमारे इस चैनल के मादे में से वीडियो को देख रहे हैं तो आप सबों को भी अच्छी म आफिर मैं बोले कि क्यों आखिर उनके उनका मुद्दा तो देख रहे हैं कि नारियां भी बहुत आगे बढ़ रही है सबक्षा ही रिजल्ट आ रहा है हर छेतर लड़कियां सुपन सल अगर नहीं है तो वह भी स्वेस्टेन थे करता हैं अगर हम अपनी सब कोई सब कुछ बंद कर देता है कैसे भी करके आर्स में नाम लिखा लेता है साधी के चक्कर में मतलब भेज देता है कि साधी अब लगवाव एक साल दो साल होते होते साधी भी सब का लगवाव लगी जाता है तो इस तरह मतलब एक लड़की का जुनूर नहीं बढ़ पाता है कि लड़किया भी कुछ कर पाती है ऐसे तो बहुत से लड़किया ऐसे हैं जो खुद के जीद पर कुछ आ रहे हैं जीद भी मतलब इस युजाचा मिठाई खिला देजिए देख लिए सकते हैं कि खुषी का माहूल है उनके जो माता पिता है उनके चाचा जी है वो सब मिलके अपनी बच्ची को मिठाई खिला रहे हैं भला